दोस्तों, glowroad को प्ले स्टोर से हटा दिया गया है। आज आपको कंप्लीट डिटेल दूंगा, क्या glowroad बंद हो चुका है या बंद होने की कगार पे है, ऐसा क्या हुआ कि प्ले स्टोर ने glowroad को हटा दिया। बाकी बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं जिन लोगों को ये भी नहीं पता कि glowroad है क्या। दोस्तों, glowroad एक रीसेलिंग एप्लीकेशन है जिसकी मदद से आप घर बैठे उनके प्रोडक्ट को सेल करा के पैसे कमा सकते हैं। अभी हुआ क्या, काफ़ी अच्छा चल रहा था एप्लीकेशन, काफ़ी ज़्यादा download थे, काफ़ी ज़्यादा रिव्यू थे, काफ़ी अच्छी रेटिंग थी, प्रोडक्ट की रेट भी काफ़ी कम थी, बहुत सारे सप्लायर थे, बहुत सारे रीसेलर थे, तो काफ़ी ज़्यादा वहाँ का प्रोसेस काफ़ी अच्छा था और काफ़ी लोग यूज कर रहे थे और काफ़ी खुश भी थे। लेकिन एक साथ मैं आपको इधर स्क्रीन पर दिखाता चलता हूँ कि जब हम प्ले स्टोर में glowroad सर्च कर रहे हैं तो वो एप्लीकेशन शो नहीं हो रहा, और एप्लीकेशन शो ना होना एक बड़ी बात होती है। ऐसा होता है कि अगर कुछ लोग यहाँ पे ये सोच रहे होंगे कि एप्लीकेशन का मेंटेनेंस का काम चल रहा होगा इसलिए प्ले स्टोर में नहीं दिखा रहा, लेकिन ऐसा कभी होता नहीं है। अगर किसी एप्लीकेशन का मेंटेनेंस का काम चलता है तो उनके पास जो वर्जन होता है पहले का ही, उसी में एडिटिंग करते रहते हैं और उसी को प्ले स्टोर में अपडेट कर देते हैं। तो हम लोगों को अपडेट का ऑप्शन देख, देखता है प्ले स्टोर में और हम अपडेट करके उस नए वर्जन को download कर लेते हैं। तो ये एक प्रोसेस होता है, कभी प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को नहीं हटाया जाता। अब प्ले स्टोर से एप्लीकेशन हटने की ये पहली वारदात नहीं है। इससे पहले एक और एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से इसी तरह से हटा दिया गया था। आपको शायद पता नहीं होगा, जो नई रीसेलर हैं, जो बहुत टाइम से रीसेलिंग कर रहे हैं, उन्हें कंप्लीट नॉलेज होगी। एक कंपनी थी बूपलर नाम की, वो भी रीसेलिंग में ही डील करती थी और वो टक्कर की कंपनी थी meesho वगैरह की। और एक बात आपको बता दूं, ये glowroad है और SHOP 101 ने जो स्टोर की सर्विस दी है ना, वो बाद में दी है, उससे पहले बूपलर नाम की कंपनी ये सर्विस दे चुका था। एक साथ ऐसी घटना बूपलर के साथ हुई थी। एक दिन हुआ क्या कि बूपलर से भी बिल्कुल स्टोर हट चुका था, जो प्ले स्टोर से उनका ऐप था वो भी हट चुका था। और जब उनकी एप्लीकेशन में हम जा रहे थे तो दिखा रहा था कि अभी अंडर मेंटेनेंस में चल रहा है। इसके बाद इन्होंने बूपलर वालों ने अपना यूट्यूब चैनल भी हटा दिया। ऐसे करके धीमे धीमे इन्होंने सारी चीज़ें डिलीट कर दी। अब कुछ कंडीशन ऐसी दिख रही है, अब इसमें क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। कभी-कभी क्या होता है, बाई डिफ़ॉल्ट प्ले स्टोर की तरफ से कुछ एप्लीकेशन हटा दिए जाती हैं और फिर क्या होता है कि ये लोग अपील करते हैं कि हमारा एप्लीकेशन सही है, कोई ऐसा एक्टिविटी हम नहीं कर रहे, तो वो दोबारा से एप्लीकेशन को वापस डाल देते हैं। तो अगर प्ले स्टोर के डिफ़ॉल्ट से एप्लीकेशन हटाया गया है तो वो दोबारा से वापस जल्दी आ जाएगा। लगभग टाइम लग जाएगा 48 घंटे से 7 दिन का टाइम लगता है अगर उनके डिफ़ॉल्ट से हटाए तो।
और बाकी का अगर परमानेंट तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से परमानेंट तो हटना नहीं चाहिए, लेकिन मैं ये भी नहीं कह सकता कि परमानेंट हट नहीं सकता, क्योंकि भाई बूपलर एप्लीकेशन पहले भी हट चुका है। और आपको क्या लगता है इस बारे में कि क्या ये बूपलर की तरह क्लोज कर रहे हैं बिजनेस को? ऐसा क्या आपको फील हो रहा है ये देख के कि प्ले स्टोर में एप्लीकेशन नहीं मिल रहा? और मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ये रीसेलिंग कंपनियां हैं, जितनी भी कंपनियां हैं, उनसे एक निवेदन करना चाहूँगा कि आप सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन मत बनाओ। कस्टमर चाहे तो आपकी वेबसाइट भी बना दो, जैसे कि एप्लीकेशन होता है सेम टू सेम ऐसी वेबसाइट भी बना दो, तो जिससे लोगों को कभी दिक्कत आए तो वो वेबसाइट को भी यूज कर लिया करें। वेबसाइट में लॉगिन करो और सीधा आपके प्रोडक्ट देखो, शेयर करो, सेल करो। और एक और बात, अगर वेबसाइट होगी तो लोग अपने कंप्यूटर में भी आपकी वेबसाइट को ओपन करके लॉगिन कर लिया करेंगे और लॉगिन करके आपके एक्टिविटीज़ को हैंडल कर लिया करेंगे। फिर अगर लॉगिन की सर्विस रहेगी, वेबसाइट की सर्विस रहेगी, तो लोग खुद की एक वेबसाइट बना के वहाँ पे भी इजीली अपने कंप्यूटर से प्रोडक्ट और फोटो अपलोड करके अपनी वेबसाइट के थ्रू भी सेल जनरेट आसानी से कर पाएंगे। तो glowroad को, हाईबॉस को, SHOP 101 को, meesho को ये चीज़ सोचनी चाहिए, क्योंकि आपका एप्लीकेशन में इशू आता है तो रीसेलर के लिए प्रॉब्लम क्रिएट होती है और इनके पास भी डाटा नहीं पहुंच पाता, हमारा जो डाटा होता है तो वो। तो आप प्ले स्टोर में देख सकते हैं एप्लीकेशन फ़िलहाल में है नहीं, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा एप्लीकेशन का लिंक, तो जैसे ही आ जाएगा तो आप लिंक पे ओके करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि एप्लीकेशन दोबारा से आ चुका है। एक बार आप क्लिक करके देखिए और क्या आ रहा है कमेंट करके बताइए कि एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे लिंक के ऊपर तो क्या शो हो रहा है, तो वो मेरे को कमेंट करके बताना। बाकी का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप अपनी राय देना कि ऐसा क्या हो सकता है जिसकी वजह से ये इशू हुआ है। बाकी का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।